का यूट्यूब चैनल के इस वीडियो में स्वागत है। मैं K K Sharma, lecturer electronics from government polytechnic college Ajmer. आज हम इस वीडियो में electronics 205 code basic of digital electronics के टॉपिक देखेंगे, positive logic, negative logic and tri state logic. तो आपके तीन तरह के लॉजिक है, positive, negative and tri state. Positive logic क्या होता है? क्योंकि हमारे पास डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स है वो बाइनरी नंबर सिस्टम पे बेस होती है। अब बाइनरी नंबर सिस्टम में आप में दो नंबर होते हैं वहाँ पर, या दो लॉजिक होते हैं, ज़ीरो एंड वन। तो उनको दो बिट से रिप्रेजेंट करते हैं बाइनरी को, या ज़ीरो या वन, या उसे बोलते हैं हम लॉजिक ज़ीरो और लॉजिक वन। तो पॉजिटिव लॉजिक में क्या है कि in positive logic representation अगर बिट वन और logic one represents logic high and bit zero या logic zero represent logic low, यानी वन को अगर हम हाई से रिप्रेजेंट कर रहे हैं और लॉजिक ज़ीरो या बिट ज़ीरो इसको अगर हम लॉजिक लो से रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो वो आपका कौन सा लॉजिक कहलाता है, पॉजिटिव लॉजिक। जैसे एग्जांपल में हमने देखा कि कोई भी एक सर्किट लिया तो सर्किट में हमने फाइव वोल्ट कोई डीसी वोल्टेज का सर्किट है या सप्लाई वोल्टेज हमने लिए, तो प्लस फाइव वोल्ट को तो हमने रिप्रेजेंट किया लॉजिक वन से, और ज़ीरो वोल्ट या फिर ग्राउंड जिसे हम बोलते हैं ग्राउंड को रिप्रेजेंट किया हमने लॉजिक ज़ीरो से। तो ये आपका कौन सा लॉजिक हुआ, पॉजिटिव लॉजिक। तो जैसे डायग्राम में दिखाया गया है कि लॉजिक वन या फाइव वोल्ट तो हाई है और लॉजिक ज़ीरो या ज़ीरो वोल्ट आपका लो। तो वन तो आपके हाई से रिप्रेजेंट है, ज़ीरो लो से रिप्रेजेंट है, या फाइव वोल्ट को वन से रिप्रेजेंट किया हुआ, ज़ीरो वोल्ट को ज़ीरो से रिप्रेजेंट किया हुआ। अब इनकी ट्रुथ टेबल हम देखते हैं, सत्य सारणी अगर हम देखते हैं तो ए और बी आपके पास अगर दो वेरिएबल हैं, दो वेरिएबल की वैल्यू कितनी हो सकती है, कॉम्बिनेशन चार कॉम्बिनेशन हो सकते हैं आपके पास, zero zero, zero one, one zero और वन वन। या लॉजिक वाइज अगर हम देखते हैं, अगर पॉजिटिव लॉजिक के हिसाब से देखते हैं तो ज़ीरो को हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं लो से और वन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं हम हाई से। तो ए और बी के कॉलम ने हमने दो L L, L H, H L और एच एच से रिप्रेजेंट किया। अब इनमें एंड एंड और ऑपरेशन अगर इनमें करते हैं हमें दोनों दोनों वेरिएबल के बीच में अगर हम एंड ऑपरेशन या और ऑपरेशन करते हैं तो एंड ऑपरेशन करते हैं तो उसका आउटपुट क्या आता है आपके पास, ज़ीरो ज़ीरो का एंड ज़ीरो ही आएगा, ज़ीरो वन का भी ज़ीरो आएगा, वन ज़ीरो का भी ज़ीरो आएगा। जब दोनों ही वैल्यू वन वन होगी तभी वैल्यू क्या रहेगा, वन। या फिर उसको रिप्रेजेंट करते हैं कि जब दोनों ही लो है तब तो तब भी लो है, कोई भी एक अगर लो हुआ और उसका एंड ऑपरेशन करते हैं तो लो ही है। जब दोनों ही वन वन है या दोनों ही हाई है तब इसका वैल्यू क्या मिलेगी हमें, ए डॉट बी की वैल्यू हाई मिलेगी। ऐसे और ऑपरेशन हम देखते हैं तो जब दोनों जीरो जीरो या दोनों लो वैल्यू को हम ऐड करते हैं तो लॉजिक वो क्या रहेगा, जीरो ही रहेगा। तो एल से रिप्रेजेंट किया। कोई भी अगर एक हाई या लॉजिक वन से रिप्रेजेंट होता है तो zero plus one, one plus zero या वन प्लस वन, ये सारे आपके वन से या लॉजिक वन या लॉजिक हाई से रिप्रेजेंट होंगे। तो आपके ट्रूथ टेबल से इसमें शो किया हुआ है।
तो लो लो आपके पास क्या है, वाई एंड में भी एल से रिप्रेजेंट किया हुआ है, लो से भी, और ए प्लस बी को भी एल से रिप्रेजेंट किया हुआ है। ऐसे ही एल एच का एल एच है, हाई लो है तो वाई एंड तो लो है और हाई है, और हाई है तो हाई और हाई है। और नेगेटिव लॉजिक क्या हो, जस्ट इसका अपोजिट। नेगेटिव लॉजिक में हम जो बिट ज़ीरो या लॉजिक ज़ीरो रहता है वो तो रिप्रेजेंट करते हैं हाई से, और बिट वन या लॉजिक वन को रिप्रेजेंट कर किया जाता है यहाँ पर लॉजिक लो से। यानी लो लेवल को तो हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं वन से और हाई लेवल को रिप्रेजेंट कर रहे हैं हम ज़ीरो से। जैसे ऊपर हमने एग्जांपल लिया था, वैसे अगर सर्किट का हम एग्जांपल लेते हैं तो फाइव वोल्ट अगर हम किसी सर्किट में दे रहे हैं तो फाइव वोल्ट को तो मैंने रिप्रेजेंट किया ज़ीरो से, और ग्राउंड या ज़ीरो वोल्ट को रिप्रेजेंट किया हुआ है लॉजिक वन से, या हाई को ज़ीरो से रिप्रेजेंट किया है और वन को लो से रिप्रेजेंट किया हुआ है। अब इसका ट्रुथ टेबल हम देखते हैं तो इसके ट्रुथ टेबल में दो वेरिएबल लेते हैं हम ए और बी, उसके पॉसिबल कॉम्बिनेशन कितने होंगे आपके पास, चार पॉसिबल कॉम्बिनेशन होते हैं, zero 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 one one zero और वन वन। लेकिन यहाँ पर हमने क्योंकि ये नेगेटिव लॉजिक है, पॉजिटिव लॉजिक का रिवर्स है, तो ज़ीरो को रिप्रेजेंट करेंगे हम हाई से, इसलिए एच लिखा है, तो दोनों एच एच, सेकंड में ज़ीरो वन होगा तो एच एल, एल एच और एल एल। और इसका अगर हम वाई एंड और और ऑपरेशन देखते हैं तो एंड ऑपरेशन में क्या होगा कि ज़ीरो ज़ीरो से तो लॉजिक ज़ीरो ही आएगा, या कोई भी एक वेरिएबल ज़ीरो होता है तो वैल्यू क्या रहती है ज़ीरो। जब दोनों ही हाई होंगे वन वन, तब आपके पास एंड ऑपरेशन की वैल्यू क्या रहेगी हाई। लेकिन ज़ीरो ज़ीरो को हमने रिप्रेजेंट किससे किया हुआ है एच से, और वन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं हम लो से या एल से। ऐसे ही और ऑपरेशन में भी यह है कि जब दोनों ए और बी की वैल्यू ज़ीरो होगा तब तो आउटपुट वैल्यू ज़ीरो प्राप्त होगी, कोई भी एक वैल्यू एक होने पे हमें आउटपुट एक प्राप्त होगा। तो ज़ीरो को यहाँ भी हमने रिप्रेजेंट किया एच से और सारे वन को रिप्रेजेंट किया हुआ है एल से। तो इसकी सत्य सारणी ये हमने देखी है कि एच दोनों अगर हाई है तो एंड ऑपरेशन में हाई है, ऑल में भी हाई है। अगर इसी को हम थोड़ा सा रीअरेंज करते हैं टेबल को, यानी उस टेबल को इसकी तरह ऊपर मैं पॉजिटिव लॉजिक की तरह अगर ए और बी की वैल्यू एल और इसको रीअरेंज करता हूँ तो दोनों अगर लो वैल्यू है, लो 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 वन है, बी भी आपके पास लो वैल्यू है, इसको वन से रिप्रेजेंट किया, तो एंड ऑपरेशन आपके पास क्या है रीअरेंज कर दिया, यानी इस टेबल को हमने जस्ट रिवर्स किया है, यानी जो सबसे टॉप या बॉटम पे लिखा होता नीचे उसको ऊपर सबसे ऊपर लिखा है हमने। तो वन वन एंड ऑपरेशन भी वन होगा और ऑपरेशन भी वन होगा। ज़ीरो और वन कंडीशन में एंड ऑपरेशन में ज़ीरो होगा और में वन होगा। तो ऐसे अगर इस ये हमने रीअरेंज करके एक नई टेबल क्रिएट करी है, उसी को रीअरेंज करके। अब इस टेबल को अगर मैं कंपेयर करता हूँ पॉजिटिव लॉजिक लॉजिक वाली टेबल से, तो आप कंपेयर करोगे तो आप देखते हो कि अगर जब यहाँ पर दोनों वैल्यू लो है तो वाई एंड लो मिल रहा है और ऑपरेशन भी लो ही आ रहा है, और ए और बी में जब दोनों लो है तो वाई एंड भी लो आ रहा है और ऑपरेशन भी लो आ रहा है। ऐसे ही जब हाई और लो कंडीशन होती है सेकंड वाले रो में चलते हैं, एंड ऑपरेशन हाई आ रहा है और लो आ रहा है, इसमें एंड लो आ रहा है लेकिन और ऑपरेशन हाई आ रहा है।
यानी कुल मिला के इसका कंपेयर अगर हम देखते हैं, दोनों ऊपर पॉजिटिव लॉजिक और नेगेटिव लॉजिक को कंपेयर करते हैं तो आप देखोगे कि जो पॉजिटिव लॉजिक में और ऑपरेटर वाली टेबल थी, जिसमें और ऑपरेटर में लो हाई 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 आपके पास आउटपुट हुआ था, वही नेगेटिव लॉजिक में वो एंड ऑपरेशन वाली टेबल बनी है, लो हाई हाई हाई। ऐसे ही पॉजिटिव लॉजिक में जो वाई एंड एंड ऑपरेटर वाली जो टेबल थी, कॉलम था लो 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 हाई, वही और ऑपरेटर का कॉलम बना है जिसमें low value low value low value and high value. यानी कहने का मतलब फाइनल हमारे क्या हुआ कि पॉजिटिव लॉजिक जो एंड गेट है वो किसके इक्विवेलेंट होता है हमारे पास, नेगेटिव लॉजिक और गेट के। यानी दोनों का लॉजिक जो पॉजिटिव लॉजिक है एंड गेट का जो पॉजिटिव लॉजिक होता है वही अगर नेगेटिव लॉजिक में बात करें तो वो गेट कौन सा देगा, और गेट का आउटपुट वही लॉजिक देगा। इसका जस्ट रिवर्स है कि अगर पॉजिटिव गेट का और, और लॉजिक हुआ, पॉजिटिव लॉजिक हुआ और गेट का, तो वो किसके इक्विवेलेंट होगा, वो नेगेटिव लॉजिक के एंड गेट के इक्विवेलेंट होगा। यानी OR gate as a AND gate काम करेगा नेगेटिव लॉजिक में, और एंड गेट और गेट और और गेट एंड गेट दोनों एक दूसरे के एकदम वाइस वर्सा काम करेंगे पॉजिटिव एंड नेगेटिव लॉजिक में। अब थर्ड लॉजिक आता है आपके पास ट्राई स्टेट लॉजिक। तो ये तो आपके दो लॉजिक थे, पॉजिटिव और नेगेटिव। मोटा मोटा अंतर है कि पॉजिटिव में हम वन को हाई मानते हैं, लॉजिक वन को, लॉजिक जीरो को लो वैल्यू पे मानते हैं। ऐसे ही नेगेटिव लॉजिक में जस्ट रिवर्स होता है कि लॉजिक जीरो को तो हाई माना जाता है और लॉजिक वन को हम लो वैल्यू और लो लेवल का माना जाता है। ट्राई स्टेट लॉजिक, कई बार ऐसी कंडीशन आती है हमारे पास, तब हमें इन दो बिट के अलावा तीसरी कोई वैल्यू चाहिए। जैसे अगर हमारे पास दो ही लॉजिक पे काम चलता है यहाँ पर हमारे डिजिटल में लॉजिक वन और लॉजिक हाई, तो कोई अगर ऐसा आउटपुट है जो लॉजिक वन है नहीं है तो उसको हम मान लेते हैं लॉजिक जीरो है। लेकिन कई बार वैल्यू ऐसा आ जाती है जब हमें दोनों वैल्यू नहीं देके आउटपुट हमें चाहिए होता है, क्योंकि हमने अगर ज़ीरो वैल्यू लॉजिक ज़ीरो को सपोज करो आपने लॉजिक वन को तो माना फाइव वोल्ट और लॉजिक ज़ीरो को माना ज़ीरो वोल्ट, तो लॉजिक वन मतलब आपके पास ज़ीरो वोल्ट मतलब ग्राउंड हो गया, ग्राउंड हो गया उसका मतलब अर्थिंग या शॉर्ट सर्किट हुआ। लेकिन कई बार डिवाइस हमारे पास सर्किट में लगी हुई होती है तो उसको हमें लॉजिक वन यानी एक्टिव भी नहीं रखना है, उसको हम लॉजिक ज़ीरो भी नहीं मान रहे हैं, नहीं इसको ग्राउंड या शॉर्ट सर्किट भी नहीं करना है। हम ये चाह रहे हैं कि वो डिवाइस उस सर्किट में एज ए रिमूव रहे या ओपन रहे, ओपन स्विच की तरह काम करे। तो थर्ड लॉजिक आता है एक हाई इम्पीडेंस लॉजिक। तो in digital electronics three state या tri state logic allows an output port to assure a high impedance state और effectively removing the output device from the circuit. यानी सर्किट्स में अगर कोई ऐसा सर्किट्स हो जिसमें दो या दो से ज़्यादा इनपुट हो और हर एक इनपुट पे एक हमारे पास गेट या कोई डिवाइस लगी हुई है, तो सपोज़ करो आपके पास चार इनपुट है, चारों में कोई गेट या डिवाइस गेट लगे हुए हैं, उस गेट का आउटपुट क्या आ रहा है, किसी में वन आ रहा है, किसी में ज़ीरो आ रहा है।
तो वन भी हम लॉजिक काम में ले रहे हैं, नहीं आ रहा आउटपुट ज़ीरो भी काम में ले रहे हैं, लेकिन हमें ये ये चाहिए कि वो सर्किट जो डिवाइस है वो सर्किट से एकदम ही डिस्कनेक्ट रहे, यानी ऐसा एक चाहिए इनपुट कि सर्किट उसका impedance R is equal to infinite रहे, हाई इम्पीडेंस रहे और सर्किट से वो क्या रहे, डिस्कनेक्ट रहे, न तो वो लॉजिक ज़ीरो में रिप्रेजेंट हो ना वन में रिप्रेजेंट हो, इस तरह से मतलब वो रिप्रेजेंट ही नहीं हो, वो सर्किट में इंक्लूड ही ना हो। तो ऐसी कंडीशन में हमारे पास ये डिवाइस जो काम आती है उसे बोलते हैं, ये लॉजिक काम आता है उसे बोलते हैं हम tri state logic. Tri state logic में तीन स्टेट रहते हैं, लॉजिक वन हाई के लिए, लॉजिक ज़ीरो लो के लिए और थर्ड होता है हाई इम्पीडेंस लॉजिक, ये high state logic. Third logic क्या काम आता है, डिस ये काम आता है उसको आइसोलेट करने के लिए डिवाइस को या उसको डिस्कनेक्ट करने के लिए फ्रॉम द सर्किट, सर्किट से डिस्कनेक्ट करने के लिए। अब ट्राई स्टेट लॉजिक के हिसाब से जो डिवाइस बनेगी ट्राई स्टेट डिवाइस, उसके थ्री इनपुट थ्री लाइन्स रहती है इनमें। एक तो इनपुट लाइन, आपके पास आउटपुट लाइन और थर्ड लाइन रहती है इनेबल लाइन और कंट्रोल लाइन बोलते हैं जैसे। तो ये यूज़ किसकी तरह आते हैं, ट्राई स्टेट गेट किसकी तरह, एक बफर गेट्स की तरह यूज़ आते हैं for isolation purpose. Buffer gates वो होता है, बफर मतलब ये होता है कि जो इनपुट, एक ऐसा सर्किट जो इनपुट जिसका आउटपुट इनपुट को फॉलो करता हो, यानी जो हमने इनपुट दिया सेम उसको किसकी तरह रिप्रेजेंट हो, आउटपुट में रिप्रेजेंट हो, वो तो हो गया बफर सर्किट। यानी आउटपुट और इनपुट की जो मैचिंग करवाता है वो सर्किट कहलाता है आपके पास बफर सर्किट। और बफर सर्किट में एक इनपुट अलग से हमने दिया है इनेबल इनपुट ई। तो ट्राई स्टेट गेट के हिसाब से यहाँ पर एक इनपुट होगा। तो काम किसकी तरह करता है, बफर गेट की तरह फॉर आइसोलेशन पर्पज़, यानी इसमें जो थर्ड इनपुट दिया उसके कारण हम इस डिवाइस को सर्किट में बना भी सकते हैं, सर्किट में एज ए कंटिन्यू उसको वर्क कर रहा है इस तरह भी ले सकते हैं, और कभी हमें डिस्कनेक्ट करना पड़े उस सर्किट से तो हम इसको डिस्कनेक्ट भी कर सकते हैं। तो यहाँ जैसे बफर गेट्स हमने यहाँ लिया है, active high buffer tri state gate लिया जिसमें ए इनपुट है, वाई आउटपुट है और ई इनेबल है। तो जब इसकी वैल्यू एक्टिव हाई कब कहलाता है, जब ई जो इनेबल वैल्यू है वो अगर हम जीरो देते हैं, ई की वैल्यू अगर हम जीरो रखते हैं तो जीरो रखने से क्या होगा कि जो ये बफर गेट्स है वो हमारे किसकी तरह ओपन स्विच की तरह काम करेगा या हाई इंपीडेंस की तरह काम करेगा। यानी उस कंडीशन में जो भी इनपुट में है वो आउटपुट में सर्किट क्या होगा, यहाँ पर हाई इंपीडेंस रहेगा, यानी एक ओपन सर्किट की तरह करेगा, यानी आउटपुट इनपुट को फॉलो कर ही नहीं पाएगा, पाथ ही नहीं बनेगा। तो ई बराबर ई is equal to जब वन हो तब भी ये डिवाइस एक्टिव रहेगी, तब तो output is same as input, लेकिन ई की वैल्यू जब जीरो है तो output buffer goes into high impedance state और डिस्कनेक्टेड फ्रॉम सिस्टम, डिस्कनेक्ट कर देगा सिस्टम से। तो ट्रूथ टेबल से जैसे दिखाया कि ई की वैल्यू जब जीरो है तब इनपुट चाहे आप जीरो दो चाहे वन दो, वाई हमेशा क्या रहेगा, एक हाई इंपीडेंस स्टेट में रहेगा। कहने का मतलब वाई हमेशा ना तो जीरो रहेगा ना वन रहेगा, एक हाई इंपीडेंस स्टेट में रहेगा या ओपन रहेगा, डिस्कनेक्टेड रहेगा डिवाइस, उसकी जो भी नेक्स्ट फर्दर डिवाइस से कनेक्ट है उससे डिस्कनेक्ट रहेगा।
अब इनेबल हम वन देते हैं ई is equal to जब हमने वन दे दिया, उस समय ये डिवाइस एक्टिव हो गई ऑपरेट हो गई। एक्टिव हाई इसलिए क्योंकि E is equal to one पे ये एक्टिव हो रही है। तो वन क्योंकि लॉजिक हाई के हिसाब से हमने उसको वन दिया तो एक्टिव हाई नाम इसको दिया है। अब इनपुट चाहे ज़ीरो है या वन हो तो आउटपुट क्या होगा? जो इनपुट को फॉलो करेगा, यानी ए की वैल्यू अगर ज़ीरो वन होगा तो आउटपुट भी क्या हो जाएगा? ज़ीरो वन जब इनेबल हुआ था। ऐसे ही दूसरा इसका एग्जांपल होता है ट्राई स्टेट लॉजिक का active low buffer. Active low buffer मतलब एक्टिव तब होगा जब ई की वैल्यू लो होगी, और लो वैल्यू कब होगी? जब इसकी वैल्यू ज़ीरो होगी, यानी जब E is equal to zero रहेगा तब तो आउटपुट फॉलो करेगा इनपुट को, और E is equal to one रहेगा तब output goes into high state या हाई इंपिडेंस स्टेट में चल जाएगा। यानी ऐसी स्टेट में चल जाएगा तब ये जो जिस भी फर्दर जिस भी डिवाइस से कनेक्ट है या सर्किट से कनेक्ट है तो वहाँ से उसको क्या कर देगा, एक तरह से डिसकनेक्ट कर देगा। तो डिसकनेक्ट के पर्पज़ से या आइसोलेशन पर्पज़ से हमारे पास कौन सा लॉजिक काम आता है? ट्राई स्टेट लॉजिक काम आते हैं। ट्राई स्टेट लॉजिक में जैसे हमने एग्जांपल देखे थे एक्टिव हाई बफर और एक्टिव लो बफर, ये हमारे यूज़ में लिए जाते हैं। और जो सिंपल दो लॉजिक चलते हैं हमारे पास, पॉजिटिव और नेगेटिव लॉजिक। पॉजिटिव वो है वन को हाई है, जीरो को लो से रिप्रेजेंट करते हैं। नेगेटिव में लॉजिक जीरो को हाई से और वन को लो, यानी उसे जस्ट रिवर्स रिप्रेजेंट किया जाता है। और active high and gate represent करता है, एक्टिव या positive logic and gate represent किसको करता है, इक्विवेलेंट किसके होता है, नेगेटिव लॉजिक और गेट के, और पॉजिटिव लॉजिक और गेट इक्विवेलेंट होता है नेगेटिव लॉजिक एंड गेट के। तो ये आपके कई बार ऑब्जेक्टिव में पूछ लिया जाता है ये क्वेश्चन। Thank you.